एक और स्कैम जो कि Dating Apps के थ्रू होता है, एप्लीकेशन के थ्रू होता है। जी हाँ, एप्लीकेशंस ऐसे जहां पर एक लड़के को लड़की से, लड़की को लड़के से मिलाने का काम किया जाता है। ऐसे जो एप्लीकेशंस हैं आपके मोबाइल फ़ोन और प्ले स्टोर पे एक दो नहीं बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। इस प्रकार के एप्लीकेशंस में सबसे ज़्यादा एक्सटॉर्शन की और सेक्सटॉर्शन की संभावना होती है। एक्सटॉर्शन का मतलब तो आप समझते हैं, सेक्सटॉर्शन का मतलब मैंने अपने पिछले कई वीडियोस में आपसे बात की है, आखिर सेक्सटॉर्शन क्या होता है। सेक्सटॉर्शन आसान शब्दों में अगर हम समझें तो एक ब्लैकमेल करने वाला व्यक्ति होता है, साइबर हैकर होता है, साइबर क्रिमिनल होता है, जो क्या करता है, आपके सेक्सुअल ओरिएंटेशन का फायदा उठाते हुए आपके न्यूड फोटोग्राफ या वीडियो किसी भी हद तक निकाल लेता है और उसी के एवज में आपको करता है ब्लैकमेल और निकालता है आपके पैसे। यही है सेक्सटॉर्शन। सेक्स के नाम पे किया गया धोखाधड़ी और फिर निकाला जाना आपसे पैसा, ये है सेक्सटॉर्शन। जो डेटिंग एप्लीकेशंस होते हैं, कई बार आप अकेले होते हैं, कई बार आप बोर हो रहे होते हैं, आपको ऐसा लगता है कि आपको लाइफ में कुछ इंटरेस्टिंग करना है। जब आपको इस प्रकार के एप्लीकेशंस प्ले स्टोर पे मिलते हैं, आप इंस्टॉल करते हैं या किसी सोशल मीडिया के माध्यम से इस प्रकार के जो एप्लीकेशंस हैं या लिंक है वो आपको मिल जाता है, आपने इंस्टॉल किया अपने मोबाइल फ़ोन पे, then दो लोगों की बातचीत शुरू हो जाती है, लड़का और लड़के की बातचीत शुरू हो जाती है। थोड़े समय के बाद जो ये बात है काफ़ी डेंस रिलेशनशिप में कन्वर्ट हो जाती है, इंटीमेट सिनेरियो बन जाते हैं और वहां पर जो इंटीमेट कन्वर्सेशन होते हैं, बातचीत होती है, लोग आपस में वीडियो कॉल करने शुरू कर देते हैं, चैटिंग करने शुरू कर देते हैं, न्यूड पिक्चर्स भेजना शुरू कर देते हैं और यही है असली खेल। जो डेटिंग ऐप है उनके पास आपका पूरा डेटा जा रहा है और थोड़े समय के बाद शुरू हो जाता है सेक्सटॉर्शन और साथ ही एक्सटॉर्शन। कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक में यानी कोरोना वायरस के समय पे इस प्रकार के मामले बहुत ही अत्यधिक तेजी के साथ बढ़ते हुए और देखे गए हैं। लोगों को पैसे की आवश्यकता तो थी, तो उन्होंने यही काम करना शुरू कर दिया। एक दो लोगों के साथ में नहीं, कईयों कईयों लोगों के साथ में इस प्रकार की गतिविधियां की गई, उन्हें लूटा गया। और यही कारण है कि जो डेटिंग ऐप है आपको भी बच के रहना चाहिए। आप सोचते हैं कि कहीं ये आपको मेंटल पीस या सेटिस्फेक्शन दे देगी, लेकिन आप ये नहीं जानते कि ये आपको कई बड़े स्कैम में फंसा सकती है और आपसे एक मोटे पैसे की वसूली या उगाही करा सकती है। एक्सटॉर्शन आपके साथ भी हो सकता है। आपका वीडियो बन जाएगा, आपके फोटोग्राफ या इंटीमेट चैटिंग उनके पास में आ जाएंगे और जो साइबर क्रिमिनल्स हैं, जो हैकर्स हैं, आपको इन्हीं ऐप के माध्यम से, एप्लीकेशन के माध्यम से लूट लेंगे, क्योंकि उनके पास आपका डेटा है। वो आपको कैसे डैमेज कर सकते हैं? उनके पास जब आपके प्राइवेट इमेजेस, वीडियोस, फोटोग्राफ आ जाएंगे तो वो आपको ये कहेंगे कि अगर आपने उनकी इलीगल डिमांड्स को फुलफिल नहीं किया तो इन सारे वीडियोस को, फोटोग्राफ को सर्कुलेट कर देंगे, वायरल कर देंगे, भेज देंगे, दोस्तों में शेयर कर देंगे, आपके परिवार के सदस्यों को भेज देंगे, आप डर जाएंगे और उनकी इलीगल डिमांड्स को आप फुलफिल करेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब कोरोना वायरस का समय हो रहा था तो लगभग 2012 कंप्लेन रजिस्टर की गई थी ऑनलाइन, जो कि संबंधित थी cyber crime, जो इसी प्रकार के Dating Apps से संबंधित थे, वहां पर लोगों ने अपनी शिकायत दर्ज कराई थी। तो ये लोग काफी कम क्यों हैं? इस वजह से क्योंकि लोगों को अपनी इज्जत का आ, काफी ज्यादा ख्याल रहता है और लोग इस प्रकार के झंझट में पड़ना नहीं चाहते। लेकिन आपको ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि इस प्रकार के जो Dating App हैं जहां पर सेक्सटॉर्शन होता है, सेक्स के नाम पर इंटीमेट कन्वर्सेशन होते हैं, वीडियोस होते हैं, फोटोग्राफ वायरल करने की एक्टिविटीज़ होती हैं, इन सारी चीज़ों से आप बच के रहें, क्योंकि जो आपका इंपॉर्टेंट डेटा है वो कहीं ना कहीं सेव हो रहा होता है। इसी डेटा का फायदा उठाते हुए साइबर क्रिमिनल्स या हैकर्स आपको सेक्सटॉर्शन या एक्सटॉर्ट कर सकते हैं, पैसे के लिए आपसे मोटी रकम उगा सकते हैं। अगर आप फंस गए हैं इस प्रकार के किसी Dating App के चक्कर में या लड़का या लड़की के चक्कर में और आपको अवैध वसूली की जा रही है, आपको क्या करना है? साइबर कंप्लेन। मैं बार-बार कहता हूं, इसी वजह से कहता हूं क्योंकि आपको करना चाहिए साइबर कंप्लेन। और ये नंबर बदल बदल के करते हैं, तो आप इनके नंबर को ट्रू कॉलर में या किसी अन्य जगह पर इस नाम से सेव करें कि दूसरे लोग इस प्रकार की गतिविधियों से बच सकें और उन्हें पहले ही पता चल जाए कि ये एक तरीके का scam है, ये एक तरीके का स्कैंडल या फ्रॉड है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो कई सारे लोग इस प्रकार के BLACKMAILING का शिकार होने से बच जाएंगे, इंडिसेंट एक्सपोजर से बच जाएंगे, अब्यूज होने से बच जाएंगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप लोगों की भी मदद करें। एक और महत्वपूर्ण बात, जैसे मैंने आपको बताया था, एक OLX यानी जो सेकेंड हैंड जो आपके मोबाइल फ़ोन होते हैं या आपकी गाड़ियां होती, किसी भी तरीके का सेकेंड हैंड आर्टिकल्स आप OLX में डायरेक्टली बेच सकते हैं। नाम तो आपने सुना ही होगा। अब होता क्या, वहां भी लोग फ्रॉड करते हैं। कई लोग कहते हैं कि मैं आर्मी में काम करता हूं, मेरा ट्रांसफ़र हो गया है, आप मुझे इतने पैसे दे दीजिए। ये जो गाड़ी है, गाड़ी की एक्चुअल कीमत होती है 5 लाख रुपए उस सेकेंड हैंड गाड़ी की, लेकिन वो बेच 2 लाख रुपए में रहा होता है। तो आपको लालच आ जाता है, आप 10,000 इनिशियली अकाउंट में डाल देते हैं और फिर आपको पता चलता था कि वो फ्रॉड है। तो इस प्रकार की भी गतिविधियां काफ़ी ज़्यादा होती हैं, आपको बच के रहना चाहिए। यही है साइबर हैकर्स का काम कि आपकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हुए, चाहे कमज़ोरी सेक्स से संबंधित हो जहां पर सेक्सटॉर्शन होता है, या आपके लालच से संबंधित हो जहां पर आप लालच में आ जाते हैं कि चीज़ वास्तविक कीमत से भी बहुत सस्ते में मिल रही है। तो ज़रा दिमाग लगाएं कि वास्तविक कीमत से क्यों सस्ते में मिल रही है, या कि वो खराब है और या कि उसके पीछे कोई रहस्य छुपा हुआ है, कोई फ्रॉड छुपा हुआ है, कोई बदमाशी छुपी हुई है। तो इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखें जिससे आप बच सकते हैं सेक्सटॉर्शन से। और इस प्रकार के Dating Apps जो कॉमनली आज के समय में धड़ल्ले से यूज़ हो रहे हैं, जिनके ऊपर किसी भी तरीके का बैन नहीं है और बैन होना आवश्यक है, लेकिन फिलहाल आप बचें इस प्रकार के ऐप से जिससे आपके वीडियो, फोटोग्राफ या पर्सनल जो इंटीमेट चैटिंग है, कन्वर्सेशन है, वो इन तक ना पहुंच सके, साइबर हैकर या क्रिमिनल्स तक ना पहुंच सके और आप बच सकें BLACKMAILING से, अब्यूज होने से और इनडिसेंट एक्सपोजर से। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। इसके साथ ही किसी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए अगर आप बात करना चाहते हैं, आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी मुझे बात कर सकते हैं अपने प्रॉब्लम से संबंधित, और व्हाट्सएप नंबर भी इसी पर्पज के लिए दिया हुआ है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत धन्यवाद।